साथियों, स्वागत है आपका मेरा YouTube channel Kishan global studies पर। तो साथियों, हम लोगों ने झारखण्ड पुलिस पेपर 2 सामान्य हिंदी कल जो पढ़े थे वो पढ़े थे चौदहवां सेट, ठीक है। आज हम लोग पढ़ेंगे पंद्रहवां सेट, ठीक है। टोटल पचास सवाल रहेगा, आप लोग वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, ज़्यादा वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल रहेगा चौदहवां सॉरी पंद्रहवां सेट का, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर और, और देखते हैं क्वेश्चन में जो पंद्रहवां सेट में क्वेश्चन पूछा गया वो किस तरह का पूछा गया, ठीक है। आप चैनल में नए हैं तो subscribe कर लीजिएगा, दोस्तों को जरूर से जरूर शेयर कर दीजिएगा, ठीक है। और साथ ही साथ अगर अभी तक आप अगर टेलीग्राम में नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम में ज़रूर से ज़रूर जुड़ जाइएगा, क्योंकि कोई भी क्लास खत्म होते ही टेलीग्राम में वीडियो, टेलीग्राम में वीडियो के साथ साथ पीडीएफ भी प्रोवाइड किया जाता है, इसलिए आप टेलीग्राम में जरूर से जरूर जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर। पंद्रहवां सेट का पहला क्वेश्चन क्या है देखते हैं। देखिए पंद्रहवां सेट का पहला सवाल है साथियों कि किस भाषा, किस भाषा की लिपि ब्राह्मी के दक्षिणी रूप में विकसित हुई है, दक्षिणी रूप में विकसित हुई है। ऑप्शन है साथियों कन्नड़, बी है तमिल, सी है तेलुगु और डी है मलयालम। तो किस भाषा की लिपि ब्राह्मी के दक्षिणी रूप में विकसित हुई है साथियों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा Kannada, A number correct answer हो जाएगा। साथियों ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश जरूर से जरूर कीजिएगा, ठीक है। और वीडियो आपको किस तरह लगा, ठीक है, जरूर कमेंट कीजिएगा। डेली मैं झारखण्ड पुलिस पेपर 2 का सामान्य हिंदी डेली वीडियो प्रोवाइड करता हूं और पीडीएफ भी टेलीग्राम में प्रोवाइड करता हूं, ठीक है। तो आप जरूर से जरूर दोस्तों को शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ वीडियो अच्छा लगने के बाद आप जरूर से जरूर subscribe कीजिएगा। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से उष्मा, उष्म व्यंजन कौन सा है? उष्म जो व्यंजन है वो कौन सा है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर सौ, तालब सौ, मूर्धन सौ, दन सौ। ये मेरा क्या है साथियों? ये है उष्म व्यंजन, ए नंबर मेरा करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा शब्द समूहवाचक संज्ञा नहीं है? कौन सा शब्द है जो क्या है, समूहवाचक संज्ञा नहीं है? ऑप्शन साथियों ए नंबर सभा, बी है कक्षा, सी है भीड़ और डी है दौड़। इसमें क्या पूछा, समूहवाचक संज्ञा नहीं है ये बताना है। तो डी नंबर दौड़ जो है मेरा वो समूहवाचक संज्ञा नहीं है, दौड़ मेरा डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? स्त्रीलिंग शब्द बता, बताना है, इसमें स्त्रीलिंग जो शब्द है वो कौन सा है? तो स्त्रीलिंग शब्द साथियों सुंदरता जो है वो मेरा स्त्रीलिंग शब्द है, बी नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दिए गए विकल्पों में से, दिए गए विकल्पों में से कौन सा बहुवचन गुण धर्म भाव वाला बहुवचन है? गुण धर्म भाव वाला क्या है, बहुवचन है। तो इसका करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा सुधीजन। सुधीजन जो है वो मेरा गुण धर्म भाव वाला बहुवचन है, ए नंबर मेरा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द निजवाचक सर्वनाम है? कौन सा शब्द है जो निजवाचक सर्वनाम है? ऑप्शन ए है साथियों तोर, बी है काकर, सी है तही और डी है तुमन। तो इसमें कौन सा शब्द निजवाचक सर्वनाम है साथियों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर, तही जो है वो मेरा निजवाचक सर्वनाम है, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, मौसम आज कुछ सुहाना सा है। मौसम क्या है? आज कुछ सुहाना सा है। वाक्य में सुहाना शब्द किसका परिचायक शब्द है? किसका परिचायक शब्द है साथियों? इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, विशेषण का है, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी संक्रामक क्रिया है? कौन सी जो है वो संक्रामक क्रिया है? इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, तेल जो है वो मेरा क्या, सॉरी लेना जो है वो मेरा संक्रामक क्रिया है। सॉरी साथियों, लेना क्या है? संक्रामक क्रिया है, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूहा बिल से बाहर निकला, चूहा बिल से बाहर निकला में कौन सा कारक है ये बताना है, कौन सा कारक है? तो चूहा बिल से निकला साथियों, यह कारक कौन सा हो जाएगा? अपादान कारक हो जाएगा, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस जगह एक सभा होने जा रही है, उस जगह एक सभा होने जा रही है, रेखांकित पद में कौन सा परसर्ग है? कौन सा परसर्ग नहीं साथियों, उपसर्ग, इसमें पूछा है कौन सा उपसर्ग है, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, अधिकरण, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संभवतः वह लिखता हो, संभवतः क्या है? वह लिखता हो, इस वाक्य में कौन सा काल है? काल बताना है, इसमें कौन सा काल है साथियों। इसका करेक्ट आंसर डी नंबर हो जाएगा, संभवतः वर्तमान, डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों अभी तक आप शेयर नहीं किए हैं तो शेयर कीजिएगा, ठीक है, और, और दोस्तों को शेयर नहीं किए तो आप जरूर कीजिएगा, और सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। डेली वीडियो आपको झारखण्ड पुलिस से रिलेटेड जितना भी सिलेबस में दिया गया है टोटल आपको डेली प्रोवाइड किया जाएगा, और प्रोवाइड इससे पहले मैं कर रहा हूँ, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में, निम्न में भाववाच्य है, इसमें भाववाच्य कौन सा है साथियों? तो सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, मोहन से बैठा नहीं जाता, सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन अवयवों का संबंध वाक्य से नहीं है, जिन अवयवों का संबंध वाक्य से नहीं है, वक्ता के हर्ष शोक आदि भावों से होता है, तो डैश क्या होता है ये बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा, विस्मयादि बोधक, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है? तद्भव शब्द बताना है कौन सा है, तो ए नंबर पंख जो है साथियों मेरा तद्भव शब्द है, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिपोतार्ज, रिपोतार्ज किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन ए है फ्रांसीसी भाषा है, बी अंग्रेजी, सी पुर्तगाली और डी है जापानी। तो कौन सा भाषा है साथियों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर फ्रांसीसी, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। साथियों वीडियो में अंत तक बने रहिएगा, ठीक है, ज़्यादा वीडियो को स्किप ना कीजिएगा, वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। जैसे ही क्लास खत्म होगा आपको पीडीएफ टेलीग्राम में मिल जाएगा, ठीक है।
बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है सौदामनी। सौदामनी का पर्यायवाची शब्द क्या है? सौदामनी का पर्यायवाची शब्द है साथियों, ऑप्शन ए है गंगोत्री है, बी व्यापारी, सी है द्वारा और डी है विद्युत। तो सौदामनी का पर्यायवाची शब्द, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर विद्युत, डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छिछला। छिछला शब्द का विलोम कौन सा है? छिछला जो शब्द है उसका विलोम क्या हो जाएगा? इसका बी नंबर हो जाएगा गहरा। छिछला का विलोम शब्द क्या होगा? गहरा, बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिए गए विकल्पों में से उत्कंठा, उत्कंठा के समानार्थी शब्द कौन सा है? दिए गए विकल्पों, विकल्पों में से उत्कंठा के समानार्थी शब्द क्या होगा साथियों? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ए नंबर उत्सुकता अभिलाषा, करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीचे दिए गए रेखांकित पद का अनेकार्थी शब्द लिखिए। आजकल के घरों में एक सुसज्जित, सुसज्जित कक्ष आवश्यक होता है। आजकल के घरों में क्या होता है? एक सुसज्जित कक्ष अवश्य होता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर, बैठक का घर होता है, डी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, जिसे किसी से लगाव ना हो वाक्यों में से एक शब्द है। जिसे किसी से लगाव ना हो वाक्यों में से एक शब्द क्या है? नस्वर है, बी है लिप्सु, सी है निलिप्सु और डी है अलगाववादी। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा साथियों सी नंबर होगा निर्लिप्त, सी नंबर करेक्ट है। क्या होगा? निर्लिप्त, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सवाल है फूक फूक कर पैर रखना, फूक फूक कर पैर रखना मुहावरे का सही अर्थ क्या है ये बताना है। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर, सोच विचार कर काम करना, सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैल ना कूदे तंगी कहावत का क्या अर्थ है? बैल ना कूदे तंगी कहावत का क्या अर्थ है? तो डी नंबर हो जाएगा स्वामी के बल पर सेवक का साहस, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान अर्थ वाले शब्द लिखिए। समान अर्थ वाले शब्द लिखना है तो ए नंबर हो जाएगा पुष्प, ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुकान में सॉरी दुकाल में कैसा उपसर्ग है? साथियों इसमें दुकान लिखा गया, इसमें दुकान होगा, ठीक है। तो दुकान में कौन सा उपसर्ग दिया गया है? इसका ऑप्शन दिया गया है, सॉरी साथियों इसमें दुकाल ही होगा, दुकान नहीं होगा, ठीक है। तो दुकाल में जो दिया गया है कि कैसा उपसर्ग है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा C number, Hindi, C number correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन फिर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस शब्द में नी प्रत्यय नहीं लगता है? नी क्या है? नी प्रत्यय नहीं लगता है। सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौकरानी जो है इसमें नी प्रत्यय नहीं लगता है, सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है स्वल्प। स्वल्प का संधि विच्छेद क्या होगा? स्वल्प का जो है वो संधि विच्छेद क्या होगा? तो इसका सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, सु जोड़ अल्प, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, योगदान में कौन सा समास है? योगदान में समास बताना है तो बी हो जाएगा तत्पुरुष, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीटी बजी और तभी प्रतिभागी तेजी से दौड़े, रचना की दृष्टि से वाक्य में कौन सा प्रकार है ये बताना है। तो कौन सा प्रकार है? ये मेरा संयुक्त वाक्य सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें त्रुटि वाक्य बताना है, इनमें से किसमें त्रुटि है ये वाला बताना है साथियों। हर एक चैप्टर में और हर एक सेट में एक से दो त्रुटि वाला वाक्य पूछा ही जाता है, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। तो इसमें त्रुटि वाला वाक्य कौन सा है, इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। कई रेलवे के कर्मचारी भी, क्या ये त्रुटि वाला वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, उरिसन। उरिसन क्या हो जाएगा? ये क्या है, शुद्ध वर्तनी वाला चयन करना है तो ये शुद्ध है, उरिसन क्या है, रिसन, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उससे अब अकेले नहीं रहा जाता, यह वाक्य किस वाक्य में है यह बताना है। यह वाक्य किस वाक्य में है साथियों, इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, भाववाच्य, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इत्यादि शब्द में कौन से संधि है? इत्यादि शब्द में कौन कौन से संधि है ये बताना है। तो इत्यादि शब्द में साथियों वो संधि है तो कौन कौन से, इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, यन संधि, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वाक्य के शुद्ध रूप का चयन कीजिए। शुद्ध रूप का चयन करना है, कौन सा शुद्ध रूप है, तो इसका डी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा, पिछले सोमवार को स्कूल बंद था, डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से शुद्ध वर्तनी का शब्द है, शुद्ध वर्तनी का शब्द कौन सा है ये बताना है, शुद्ध वर्तनी का शब्द। तो साथियों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी नंबर, शुद्ध वर्तनी का शब्द है संघर्ष, क्या है, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा समास नहीं है, कौन सा समास नहीं है ये बताना है। तो समास जो नहीं है साथियों वह बी नंबर हो जाएगा, कर्म कारक समास वो नहीं है। इसमें पूछा गया है कि कौन सा समास नहीं है, तो कर्म कारक समास बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कामदेव का पर्यायवाची शब्द है, कामदेव का पर्यायवाची शब्द है साथियों, तो बी नंबर हो जाएगा अनंग, यह क्या है, पर्यायवाची शब्द है, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समानार्थी शब्द का चयन कीजिए। अरि जो है वो उसका समानार्थी शब्द बताना है, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा, शत्रु, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थावर का विलोम शब्द है, स्थावर का क्या है? विलोम शब्द है। तो ए नंबर जंगल, जगम, जगम जो है साथियों क्या है? जंगल नहीं होगा साथियों, सॉरी, जगम, जगम क्या है? वो स्थावर विलोम शब्द है। स्थावर का विलोम शब्द क्या है? जगम। तो ए नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवश्यकता से अधिक दृष्टि होने पर उसके लिए कौन सा उपयुक्त शब्द प्रयोग किया जाएगा? कौन सा उपयुक्त शब्द इसमें प्रयोग किया जाएगा ये बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी नंबर, क्या हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा अतिवृष्टि, सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन साथियों, व्याकरण का चालीस सवाल कंप्लीट होने वाला कि कभी नाव गाड़ी पर कभी गाड़ी नाव पर लोकोक्ति का सही आशय क्या है? लोकोक्ति का सही आशय क्या है? तो बी नंबर हो जाएगा एक दूसरे की सहायता करना, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। तो व्याकरण का चालीस सवाल कंप्लीट होगा। अब हम लोग बढ़ेंगे पैसेज की ओर। पैसेज में दस सवाल रहेगा, दो पैसेज रहेगा, पाँच पाँच। तो हम आ चुके हैं पैसेज की ओर और देखते हैं पैसेज में किस तरह का सवाल दिया गया, ठीक है। पैसेज में करना क्या है, इसमें आपको लाइन बाय लाइन पढ़ना है, ठीक है। और इसमें पाँच सवाल रहा रहेगा, पाँच सवाल का आंसर देना है। तो बढ़ते हैं पैसेज के क्वेश्चन की ओर, देखते हैं क्या दिया है क्वेश्चन। क्वेश्चन साथियों पैसेज का, पैसेज का क्या क्वेश्चन है कि परस्पर सहकार्य, परस्पर सहकार्य, न्याय तथा सौंदर्य को संस्कृति के मूल तत्व क्यों कहा गया है? मूल तत्व जो कहा गया है वह क्यों कहा गया है? इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, ये समय के साथ नहीं बदलते, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृति के मूल तत्वों की उपेक्षा क्यों होने लगी? संस्कृति के मूल तत्वों की उपेक्षा क्यों होने लगी? तो साथियों इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, पुरानी रूढ़ियाँ और परंपराएं पर हम हावी हो जाती है, इसलिए हम ठीक प्रकार नहीं सोच पाते हैं, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांस्कृतिक को दो मंजिला मकान की तरह क्यों बताया गया है? क्यों बताया गया है? इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, उसका संबंध उच्च व निम्न दोनों वर्ग से है, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संस्कृत में, सॉरी, संस्कृत के पुनर्निर्माण में सबसे अधिक सहायक कौन हो सकता है? सबसे अधिक जो सहायक हो सकता है वो कौन हो सकता है? तो सी नंबर शिक्षा पद्धति में बदलाव, यही क्या हो सकता है? सहायक हो सकता है शिक्षा पद्धति में बदलाव, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिक्षा पद्धति सफल क्यों नहीं हो पा रही है? शिक्षा पद्धति क्यों नहीं सफल हो पा रही है साथियों? इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, वह अमीरों और गरीबों के बीच खाई चौड़ी कर रही है, इसका ए नंबर हो करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है साथियों, ये पैसेज का पहला पैसेज था, इसका पांच सवाल था। अब बढ़ते हैं दूसरा पैसेज की ओर, देखते हैं इसमें भी क्या दिया गया है। इसमें भी आपको पढ़ना है लाइन बाई लाइन, ठीक है, इसमें लाइन बाई लाइन पढ़ना है और उसमें पैसेज का, इसमें भी पांच सवाल रहेगा, इसमें इसको आपको आंसर देना है। सवाल है, इस गद्यांश में किस बात के प्रति सतर्क किया गया है? किस बात के प्रति सतर्क किया गया है? तो बी नंबर करेक्ट हो जाएगा, कल्पना के अतिरिक्त, अतिरिक्त के प्रति, कल्पना के अतिरिक्त के प्रति सतर्क किया गया है, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदर वह है जो डाइस करती है, सुंदर वह है जो डाइस क्या करती है? इसका बी नंबर हो जाएगा करेक्ट, सामंजस्य करती है, बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है साथियों, सबसे अधिक दंडनीय व्यक्ति कौन है? सबसे अधिक जो दंडनीय व्यक्ति है वो कौन है? इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, यथार्थ का घिनौना रूप प्रस्तुत करने वाला क्या करता है? सबसे दंडनीय व्यक्ति है, सी नंबर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौंदर्य उपयोगी तभी होता है जब उसे, जब उसे क्या होता है? ए नंबर हो जाएगा करेक्ट आंसर, जीवन स्पर्श मिलता है, ए नंबर करेक्ट हो जाएगा। तो साथियों ये पंद्रहवां सेट का पचासवां सवाल की ओर हम पहुंच चुके हैं। ये अंतिम सवाल है साथियों, पचासवां सवाल पंद्रहवां सेट का सवाल है कि नरक, नरक गाढ़ा जाना, नरक गाढ़ा जाना लगा अभिप्राय है, क्या है अभिप्राय? इसका करेक्ट आंसर ए नंबर हो जाएगा, लोगों को यातनाएं दी जाने लगी, ए नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो साथियों पंद्रहवां सेट झारखण्ड पुलिस hindipaper 2 सामान्य हिंदी पंद्रहवां सेट में पचास सवाल वो कंप्लीट हो चुका। कल फिर मिलेंगे सोलहवां सेट में, तब तक के लिए।